वाहे गुर्ची का खाल साव वाहे गुर्ची की फते हैं पिछले कई दिनों से हम देख रहे हैं जो सरकार है वो सिखों, हिंदों, मुसल्मानों सबी के विरोध चल रही है पिछले दिने हमने देखा कि महाराश्टर सरकार ने 13 मेंबर अपने गुर्दवरा हजूर, तक सच्छन श्री हजूर साहिब का जो बोर्ड है गुर्दवरे का, उस बोर्ड के अंदर शामिल किये हैं गुर्दवरा बोर्ड की कमेटी को तोड़ कर उन्होंने एक अपनी नई सरकारी कमेटी बना दी, जिसका विरोध करने के लिए आप ये जो तस्वीरे साथ वाली स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वही तस्वीरे हैं कल तक साचकन श्री हजूर साहीब में सिक संगत ने फारी संख्या में रोज पर दर्शन किया सरकार के खिलाप सिक संगत ने वहाँ पर कहा कि वह सरकार की किसी भी परकार की दखल अंदाजी गुर्दवरा साहिब के अंदर नहीं जरेंगे उन्होंने सरकार ने मंदरों के उपर कमजा किया हुए, मंदरों के गोलक के उपर कमजा किया गया है इसी परकार से अब आने वाले सवे में सरकार सिखों के गुर्दवारे के उपर कमजा करना चाती है कभी वह गुर्दवरा सिजगन साहिब के पार्किंग वाले मसले को लेकर बोलते हैं सिख संगत ने सरकार का विरोत करते हुए सरकार के खिलाफ रोज परदर्शन किया और उनोंने कहा कि गुर्दवरा साहिब के अंदर तक्त सचकंश्री हजूर साहिब का जो गुर्दवरा बोड है उस बोड के अंदर किसी भी सरकारी मेंबर को कोई भी जगे नहीं मिलेगी दूस्ता सड़क के ऊपर काफी बड़ी तादाद के अंदर आप सिख संगत को देख सकते हैं सरतक सच्कन शरी हजूर साहिब अप्चन नगर में नांदेड साहिब के अंदर सिख संगत ने भारी संख्या के अंदर सरकार के खिलाब रोज मार्च पर दर्शन किया है दूसरी तरफ अगर हम देखें तो इस समय किसानी अंदोलन फिर से शुरू हो चुका है जहां अंबाला के अंदर धारा 144 लगाई जा चुकी है वही पंजाब और हर्याना के किसान दिल्ली की तरफ पूछ करना शुरू कर चुके है किसानों ने सरकार के खिलाफ ऐसा अंदोलन फिर्डा की सरकार को किसानों की समी बाते माननी पड़ी हमने सिख धर्मगा कॉंटेंट बनाना बहुत कम कर दिया बाकी की चीजों के उपर ध्यान देंगे तो मिलेगे नए वीडियो के अंदर वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को ओल पे कर लें और वीडियो को लाइक करने के बाद कमेंट करने के बाद वाटसब में शियर जरूर करना